दोस्तों, अभी आप जो मेरे पीछे जगह देख रहे हैं ये है यहाँ का टिकट घर, और यहाँ पे मुझे जो टिकट मिली उस टिकट का जो चार्जेस था वो था ट्वेंटी फाइव रुपीज़। और जो विदेशी नागरिक है, जैसा, जैसा कि आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं, उनके लिए शायद थ्री हंड्रेड रुपीज़ जो है वो पर कैंडिडेट के हिसाब से होगा या टू फिफ्टी के हिसाब से होगा। और बाकी जो इंडियंस लोग हैं उनके लिए ये जो चार्जेस रहता है ये सिर्फ पच्चीस रुपये रहता है। और बाकी हम किले के अंदर चलते हैं, देखते हैं क्या रहता है। दोस्तों, अभी हम जो ये firozshah kotla जो एक fort बना हुआ है delhi में, उसके अंदर आ चुके हैं। जैसा कि मैंने टिकट घर के बारे में बाहर बताया था, इसका पच्चीस रुपये चार्ज है। इसका थोड़ा सा आपको हिस्ट्री बताता हूँ, और उस हिस्ट्री से पहले मैं आपको एक बहुत अच्छी और रहस्यमयी बात बताता हूँ। यहाँ पे मैं मास्क इसलिए बार बार ऊपर कर रहा हूँ क्योंकि दो हज़ार रुपये का चालान है अगर आप मास्क हटा लेते हैं तो, और अगर आपके नाक से नीचे भी मास्क हो जाता है तो ये कोरोना की जो सेकंड वेव है इसमें आपको पूरा ख्याल रखना होगा। तो मैं अब रहस्यमयी बात पे आता हूँ। कैसे कहते हैं कि इस पूरे किले में जिन्नों का निवास है। जिन जो होते हैं, जो एक भूत प्रेत आत्मा का एक तरह का कोई इन्हीं के संप्रदाय का हिस्सा होता है, उनका यहाँ पे निवास है। उनका ये निवास और ये जो मिथ या ये पता नहीं सच है कि नहीं, ये बात कहाँ से शुरू हुई, सबसे पहले हम हिस्ट्री में चलते हैं। तेरह सौ इक्यावन ईस्वी में जो firozshah tughlaq थे, जो tughlaq साम्राज्य के एक राजा थे, उन्होंने delhi पे अधिकार जमा लिया था और उन्होंने अपनी राजधानी को बनाया था इस firozshah tughlaq fort बनाने के बाद। और पूरा delhi जो था वो राजधानी थी, वो पूरा जितना भी उनके कंट्रोल में हिंदुस्तान था वो इसी fort से वो कंट्रोल किया करते थे। अब उसके बाद धीरे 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 करते करते ये वक्त बीत गया। उसके बाद एक कोटला के राजकुमार हुए, उन्होंने पाँच सौ साल पहले, कोटला के राजकुमार ने पाँच सौ साल पहले इसका वापस कुछ रिनोवेशन भी करवाया था और ये दौर जो था ये सारा का सारा निकल गया। अब ये बात आती है धीरे धीरे पहुंचते पहुंचते उन्नीसवीं शताब्दी में। उन्नीसवीं शताब्दी में एक लड्डू शाह नाम के एक फ़कीर हुए थे। वो फ़कीर इस किले में आए थे और इस किले में आके वो रहने लगे। तो कुछ साल बाद उन्होंने कहा यहाँ के लोगों को आसपास, यहाँ पे एक मस्जिद है, मैं वो मस्जिद भी दिखाऊंगा आपको।
उन्होंने ये बात कही कि इस किले में उनको रात को सपने में जिन दिखाई दिए, जो भूत आत्माओं की एक प्रजाति है। उनको वो जिन आके बोले कि हम बहुत सालों से, जब से ये किला बना है, जब से ये दुर्ग बना है, तब से हम लोग इस किले में कैद हैं और हमें इससे बाहर जाने के लिए, हमें इससे बाहर जाने के लिए एक सबसे अच्छा जो रास्ता है वो ये होगा कि लोग बाग हमारे पास आए और हमसे मुराद मांगे और हम उन लोगों की मुरादें पूरी करें। और उन लोगों की जैसे जैसे मुरादें पूरी होंगी तो उन जिन्नों के हक़ में दुआएं बहुत सारी कबूल हो जाएगी, फिर उनकी जो आत्मा यहाँ पे फंसी हुई है वो निकल जाएगी। और उसके बाद लोगों की भीड़ लग गई। अब हर कोई इंसान ये चाहता था कि उसकी सारी की सारी मुराद पूरी हो और वो सारे के सारे लोग लाइन में लग लग के उस मस्जिद पे अपना मत्था टेकने के लिए आने लगे। और उस दिन के बाद से, जिस दिन से लड्डू शाह ने ये बोला था, उस दिन से लेके आज तक इस किले को ये कहा जाता है कि यहाँ पे जिन रहते हैं। और अब अगर इस फोर्ट की बात करें ये है कहाँ पे, तो जैसे ही आप दिल्ली में आते हैं तो आप कश्मीरी गेट से या आप कैनॉट प्लेस से सीधा आप पहुँच सकते हैं delhi gate पे। और delhi gate पे चाहे आप चार नंबर गेट से उतर लें या आप उतर लें तीन नंबर गेट से, वहाँ पे delhi gate बना हुआ है, उससे कोई लगभग 25 से 30 कदम की दूरी पे ये जो है दुर्ग ये आ जाता है। पच्चीस रुपये टिकट होती है और आप इसे पुराने टाइम का इतिहास संजो सकते हैं। इसके अंदर एक बहुत अच्छा खुला पार्क है जो आप देख पा रहे हैं। ये पूरा का पूरा जो पार्क है ये एक बहुत शानदार पार्क बना हुआ है, जो अभी दिल्ली सरकार इसको पूरा का पूरा कंट्रोल कर रही है। तो जब भी आपका दिल्ली आना हो तो मेरे हिसाब से यहाँ पे आना आपका बेकार नहीं जाएगा, आप घूम सकते हैं। अब हम आगे चलते हैं कि वो मस्जिद कहाँ पे है, उस मस्जिद को देखते हैं। दोस्तों अभी जो आप मेरे पीछे जो बिल्डिंग देख रहे हैं, ये बिल्डिंग फिरोज शाह tughlaq ने जब इस किले का निर्माण किया तब बनवाई थी और ये तीन मंजिला बिल्डिंग थी। और इसको बनाने के पीछे का कारण ये रहा था कि अम्बाला में एक टोपरा नाम की जगह थी, वहाँ पे मौर्य सम्राट थे एक अशोक, उन्होंने अशोक स्तंभ का निर्माण करवाया था जो आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं। इस अशोक स्तंभ को अम्बाला से फिरोज शाह tughlaq ने स्पेशल यहाँ पे इस किले में मंगवाया था और फिर इस किले में इसकी स्थापना की गई थी। इसकी कुछ खास बात है कि ये तेरह मीटर तो ऊंचा है, नीचे से अगर इसका आप परिधि की बात करोगे तो ये सतानवे सेंटीमीटर चौड़ा है, ऊपर जाते जाते ये तेरह सेंटीमीटर चौड़ा रह जाता है। तो इस तरह से या 35 सेंटीमीटर अराउंड इतना रह जाता है। तो ये इसका इतिहास है। और इसके ऊपर उन्होंने कुछ गोल्ड का कुछ और भी इस पर कुछ बनवाया था और उसके बाद धीरे धीरे ये जो है ये टूटता चला गया और फाइनली आज ये इस कंडीशन में है कि आप देखोगे तो ये पूरा टूटा हुआ ही है, इसमें कोई ख़ास अब रहा नहीं है। पर आओगे तो आपको इतिहास यहाँ का देखने को मिल जाएगा। अभी हम उस मस्जिद की तरफ चलते हैं जिस मस्जिद में मैं आपको बता रहा था कि जहाँ पे लोग आके और अपनी जो दुआ कबूल करने के लिए मत्था टेकते हैं और जिन उनकी दुआएं कबूल करते हैं। पता नहीं ये कितना सत्य है, पर देखते हैं, चलते हैं। दोस्तों जो मैं अभी जब इस पूरे दुर्ग की आपको हिस्ट्री बता रहा था तब मैंने कहा था कि जिन यहाँ पे रहते हैं और ये 19वीं सदी के बाद जो यहाँ पे लड्डू शाह जी आए उन्होंने इन जिन्नों के बारे में बताया था।
और अभी हम उस मस्जिद के पास आ चुके हैं जहाँ पे लोगों का कहना है कि यहाँ पे जिन निवास करते हैं। और यहाँ की मैं सबसे अच्छी खास बता, बात बताता हूँ आपको कि लोग आते हैं और इस मस्जिद पे इस तरह के ये जो दरवाजे लगे हुए हैं, यहाँ पे सब लोग अपनी अपनी मुराद जो है वो लिखित तौर पे आके लिख जाते हैं और टांग जाते हैं। और लोगों का ऐसा मानना भी है कि जब जिन रात को आते हैं तो इन सब चीज़ों को पढ़ते हैं और जब वो पढ़ते हैं तो फिर उनके इस जो भी वो अपना दुख, दर्द, पीड़ा जो भी लिख के जाते हैं उन पे वो काम करते हैं और उनकी पीड़ाएँ जो है वो दूर कर दी जाती है। लिहाजा अगर आप देखोगे तो उर्दू में, हिंदी में, इंग्लिश में सभी तरह की लैंग्वेजेस में लोगों ने यहाँ पे अपनी अपनी जो मुराद है, अपनी विश है वो लिख रखी है। तो समझने वाली बात ये है कि जो जिन लोग होते हैं वो लैंग्वेज भी जानते हैं, वो सब तरह की भाषाएं जानते हैं। अगर आप आते हैं और आप इन चीज़ों में भरोसा रखते हैं तो आप अपनी मुराद यहाँ पे लिख सकते हैं और आप छोड़ के जा सकते हैं। और मैं ईश्वर से दुआ करूँगा कि वो आपकी मुराद पूरी हो जाए, पर मेरा ऐसा मानना है कि आप अपनी मेहनत पे भी विश्वास रखिएगा इन सब चीज़ों के बाद। और अब ये आप देख सकते हैं विद फ़ोटो, मैं इनका जो है जनाब का नाम मैं आपको छुपा लेता हूँ, पर इन्होंने अपना जो है फ़ोटो लगा के और पूरा का पूरा सब कुछ इसमें लिखा हुआ है इन्होंने डिटेल। और खैर सब लोगों का अपना अपना हिसाब किताब होता है, पर अगर आप आते हैं तो आप विश मांग सकते हैं, आपकी दुआ कबूल हो, मैं ऐसी दुआ करूंगा। दोस्तों आप जो ये मेरे पीछे देख पा रहे हैं ये वो मस्जिद है और आप पूरा देख सकते हैं इस मस्जिद को किस तरह से ये बनी हुई है और किस तरह से इसके झरोखे हैं। जो मैं अभी आपको दिखा रहा था वो इन झरोखों के अंदर से सारा कुछ रहता है। तो आप आओ कभी देखो और अपनी दुआएं मांगो, आप कितना हो सके आपकी दुआ पूरी हो। हर जगह पे कागज़ लटके हुए हैं, आप वो देख पा रहे हैं मेरे पीछे, वो भी कागज़ लटके हुए हैं, सब लोग दुआएं लिख के जा रहे हैं। और आपका ये भी हो सकता है कि ईश्वर से, खुदा से दुआ करो कि वो आपकी दुआएं कबूल हो। और अभी हम इस मस्जिद का शायद ये मेन गेट है, इसकी तरफ जा रहे हैं ऊपर की तरफ, और आगे बढ़ते हैं क्या रहता है क्या नहीं। एक्सक्यूज़ मी, हे अगर कैमरा में आओगे तो कोई इशू तो नहीं आपको? अच्छा आ ही नहीं सकते आप, इसके अंदर रहने वाले जिन तो नहीं है? ओके।
नहीं लेंगे आपको।
तो अभी हम इस जो मस्जिद है इसका जो कुछ ऊपर का हिस्सा बना हुआ है हम उसकी तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या रहता है। कुछ चीज़ें हैं ऐसी जो देखने वाली होती है। दिल्ली में लोग आते हैं, कनॉट प्लेस से उतरते हैं और वहीं से वापस चले जाते हैं, पर दिल्ली के अंदर कोई नहीं आता जहाँ पे असली दिल्ली बसी हुई है।
ये है वो जगह। यहाँ पे बाहर आपको जूते खोलने रहते हैं, आपको जूते खोल के जाना पड़ता है। और अंदर की मस्जिद इस तरह से है, ये इमाम साहब हैं अंदर घूम रहे हैं। और दोस्तों जो अभी आप मेरे पीछे की जो जगह देख पा रहे हैं ये उस वक्त की है जब Firozshah tughlaq की ये राजधानी हुआ करती थी और लोग बाग नमाज अदा करने के बाद यहाँ पे मीटिंग रखते थे या मीटिंग करते थे। ऐसा कुछ यहाँ पे हिस्ट्री के अंदर कुछ बताया गया है हमें। हो सकता है ये पूरी तरह सत्य ना हो, पर अभी जो 19वीं सदी के बाद जो यहाँ के लोगों की जो बातें हैं वो इस तरह से चल पड़ी है कि यहाँ पे जिन्नात, जिन जो होते हैं उन लोगों का ये बसेरा बन चुका है। जैसे आप लोग ये डिवाइडेशन जो देख रहे हैं उस सामने वाली दीवार पे जो है, यहाँ पे लोगों का कहना है कि आम लोगों को ये जिन दिखाई नहीं देते, बट जो यहाँ के जो इमाम होते हैं या जो बड़े ओहदे के लोग हैं उन लोगों को जिन साफ दिखाई देते हैं। और वीरवार के दिन जिस दिन जुम्मे की नमाज होती है इनकी, उस दिन यहाँ पे बहुत सारी पेशियाँ पड़ती है। पेशियाँ इन द सेंस यहाँ पे लोगों को रिजल्ट देखने को मिलता है, जैसे कोई अकड़ जाता है, किसी के बाल बिखर जाते हैं, या फिर लोगों की मुरादें पूरी होती है, इमोशनल हो जाते हैं, लोग बाग रोना शुरू कर देते हैं, या अपने दुख दर्द जो होते हैं उनके वो बाहर निकल रहे होते हैं। ऐसा सब कुछ यहाँ की एक प्रचलन है, माना जाता है जुम्मे के दिन ऐसा होता है। तो ये सारा था यहाँ का fort. और अभी इसमें अगर कुछ रहा तो हम आगे चलते हैं, देखते हैं कि उसमें कितना कुछ बचा हुआ है इस fort में, क्योंकि हमने अशोक स्तंभ कवर कर लिया जो मैंने आपको बताया अम्बाला से लाया गया था, और हमने इस मस्जिद को कर लिया। यहाँ पे ये पूरा का पूरा जो fort है यहीं तक लगा। और ये जो पीछे दीवार देख पा रहे हैं ये इसकी आखिरी हद नहीं है, क्योंकि बाद में गवर्नमेंट ने इसके आगे का जो हिस्सा है उसमें इन्होंने पार्क किया, ये गार्डन बना दिया है। इसकी जो हद थी वो आगे तक थी। उसके बाद ये रोड आती है और इधर जो मेरे राइट साइड में आप देख रहे हैं इधर राजघाट रह जाता है, और इधर कुछ आईटी सेक्टर वगैरह वो रह गए मेरे लेफ्ट साइड में। पूरा दिल्ली जो है वो अभी बहुत तरह से बिजी होगा, पर ये बहुत शांत हो चुका है। धीरे धीरे ये fort टूटता जा रहा है। और मेरे हिसाब से ये जो पुरातात्विक जो हमारे जितने भी संभाग के बचे हुए जो fort हैं, किले हैं, हम सब लोगों को इसको सहज के रखना चाहिए, संभाल के रखना चाहिए। मैं देख रहा हूँ काफ़ी देर से इस fort में घूम रहा हूँ, लोग आते हैं और कुछ लिख जाते हैं दीवारों पे या कुछ बेहुदा चीज़ें हो रही है यहाँ पे। तो ये सब कुछ हमारे कल्चर का हिस्सा नहीं है, हमें आगे बढ़ने के लिए कुछ अलग से करना चाहिए। तो अगर आप पर्यटक हैं, दिल्ली आते हैं और घूमना पसंद करते हैं, आप यहाँ पे आ सकते हैं, अपनी मुराद भी मांग सकते हैं, जैसा अगर आप यकीन करते हैं इन चीज़ों में तो। खैर अब हम आगे चलते हैं, देखते हैं क्या रहता है। दोस्तों अभी जहाँ पे हम इस दुर्ग की एक जगह है जिसे बावली कहते हैं या इसको कुआँ कहते हैं। पहले के वक्त में इस कुएँ का इस्तेमाल बाग बगीचों में पानी देने के लिए या फिर यहाँ पे जो भी पीने का पानी था उसको इस्तेमाल करने के लिए इन कुएँ से निकलने वाले पानी का इस्तेमाल किया जाता था। और इसको बावली कहते हैं, या जो आप देख पा रहे हैं इंग्लिश में या हिंदी में। और इसमें कुछ इस तरह का सिस्टम था कि ये पूरा का पूरा बड़ा सा कुआँ है और यहाँ पे कुछ एक पानी निकालने के लिए एक बाल्टी का इस्तेमाल किया करते थे और दो मंजिला मकान बने हुए थे दोनों। और ये बहुत ही जटिल तरह की प्रणाली है। आप ये मेरे पीछे जो डायग्राम देख रहे हैं, यहाँ पे क्या होता था कि एक पुली लगी होती थी, उस पुली के ऊपर से एक रस्सा नीचे जाता था और उस रस्से से, उस बाल्टी से पानी बाहर आता था और फिर एक जगह पे उसको ला के गिरा दिया जाता था। अब वो सारा का सारा पानी बाग बगीचे को या पीने के पानी के तौर पर यूज़ किया जाता था। अब मैं आपको ये जो मेन बावली है वो मैं दिखाता हूँ, आप मेरे साथ चलिए। यहाँ का ये जो आप देख रहे हैं मेरे पीछे, ये है बावली। ये काफ़ी बड़ा कुआँ है और दो मंजिला इमारतें बनी हुई है जो साइडों में टूट गई है। और नीचे भी कहते हैं कि ये ढाई से तीन मंजिल गहरा है। मतलब मानो आप एक मंजिल अगर माने बीस फीट की तो ये चालीस फीट के अराउंड ये लगभग है गहरा, चालीस से पचास फीट भी हो सकता है। और मैं आपको अंदर से दिखा पाता पर है नहीं, पर फिर भी कुछ झरोखों से जितना दिखा उतना दिखाऊंगा मैं आपको। पर इसको बंद करने का अपना एक रहस्य अलग से ही है। ये देखो, ये काफ़ी गहरा है यहाँ से बना हुआ, आप देख पा रहे हैं जो ये सामने। इसको बंद रखने का सबसे बड़ा कारण ये रहा क्योंकि पिछले तीन चार साल पहले जब लोग बाग आया करते थे तो दो लड़कों ने यहाँ पे सुसाइड कर लिया था एक साल के गैप के अंदर। उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या दिल्ली सरकार ने सोचा कि इसको कम्प्लीटली बंद कर दिया जाए, उसके बाद से ये बंद पड़ा है। फ़िलहाल अगर आप आते हैं तो कोरोना महामारी के चलते आपको लोग बहुत कम दिखेंगे और ख़ास तौर पर यहाँ पे आपको कपल्स बहुत दिखेंगे। इतने सारे कपल्स कि आप सोच नहीं सकते, सब दिल्ली के कपल्स इधर ही आते हैं। आप मेरे पीछे देख पा रहे होंगे। खैर, हमें इन चीज़ों से कोई मतलब नहीं है, हम तो हमारी Documentary कवर करने आए हैं और हम हमारी Documentary कवर कर रहे हैं। और अभी हम चलते हैं आगे, देखते हैं क्या रहता है। बाय।